सालों पहले राखी सावन की मा किया करती थी ये काम। फिलहाल जूंज रही है कैंसर जैसी बिमारी से। वेल, आखिर कैसे बीता है राखी और उनके घर वालों का अब तक का जीवन आईए जानते है। राखी सावन ने बिग बॉस 14 के घर में खोब सुर्खय बटोरी। वही ये कह सकते है कि जहां राखी वही एंटेटेन्मेंट। वही राखी तब सबसे जादा तोट गई जब उनकी मा कैंसर की चपेट में आ गई। राखी ने एक बार ये खुलासा किया था कि शुरवाती दिनों में उन्हें किन परिस्तियों का सामना करना पड़ा था। इस बारे में एक बार बात करते हुए राखी ने बताया था कि उनकी मा हॉस्पिटल में आया का काम करती थी। तो वही उनके पिता एक पुलिस कॉंस्टबल थे। वही इस बात का तब खुलासा हुआ था। जब राखी राजीव खंडिलवाल के चाट शो जज़ बात के मंच पर पहुची। तब राखी ने शेर किया था कि मेरी मा एक अस्पताल में कचरा साफ किया करती थी। कभी-कभी हमारे पास खाने तक के पैसे नहीं हुआ करते थे। कभी-कभी तो हमें बच्चे कुछे खाने से गुजारा करना पड़ता था। वही इस चैट शो के दौरान राखी ने बताया था कि उन्हें डांस करने पर घर में पीटा जाता था। और ऐसा उनके मामा किया करते थे। वही उन्होंने ये भी बताया था कि इसकी वज़े से एक बार उनको स्टिच्चिस भी लग चुकी है। वही राखी ने रिवील किया था कि उनका असली नाम नीरू भेडा है। वही इसी चैट शो के दौरान उन्होंने इंडस्ट्री में हुए अपने साथ बुरे बरताव के बारे में भी बताया था। वैल क्या कहना है आपका इस पूरी खबर पर हमें कॉमेंस कर जरूर बताए और ऐसी ही अपडेट के लिए देखते रहे टेली मसाला।